स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभयारण्य को शामिल किया गया? ए डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, बी कोटागढ़ वन्यजीव अभयारण्य, सी हदागढ़ वन्यजीव अभयारण्य, डी सुनाबिड़ा वन्यजीव अभयारण्य। आंसर ए डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य। एक्सप्लेनेशन। पर्यटन मंत्रालय ने डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य को स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया है। स्वदेश दर्शन कार्यक्रम भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा साल 2015 में शुरू किया गया था, जो 100% केंद्रीय फंड की योजना है। डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य उड़ीसा के बरगढ़ जिले में हीराकुंड बांध, महानदी नदी के पास स्थित है। अगला प्रश्न।
प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहत वाणी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? A Bihar, B Madhya Pradesh, C Uttarakhand, D उत्तर प्रदेश। Answer D उत्तर प्रदेश। Explanation. उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए एक वेधशाला राहत वाणी केंद्र आरवीसी का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य प्रारंभिक आपदा चेतावनी देना, भविष्यवाणी करना, समय पर राहत वितरण सुनिश्चित करना और पीड़ितों को मुआवजे का सीधा लाभ हस्तांतरण सुनिश्चित करना है। इसे लखनऊ के लालबाग क्षेत्र में स्थापित किया गया है, जहां छह कर्मियों की एक टीम काम कर रही है। अगला प्रश्न। आईएससीसी-प्लस सर्टिफिकेशन हासिल करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है? ए अदानी समूह, बी श्रीराम केमिकल, सी रिलायंस इंडस्ट्री, डी इनमें से कोई नहीं। Answer C रिलायंस इंडस्ट्री। Explanation. रिलायंस इंडस्ट्री limited RIL की जामनगर रिफाइनरी ने आईएससीसी-प्लस प्रमाणित रासायनिक रूप से पुनर्नवीनीकरण पॉलीमर रिसाइकल्ड पॉलीमर्स का उत्पादन करने वाली भारत की पहली रिफाइनरी बन गई है। गुजरात राज्य में स्थित आरआईएल की जामनगर रिफाइनरी अब आईएससीसी-प्लस प्रमाणित हो गई है। आईएससीसी-प्लस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक मान्यता प्राप्त प्रमाणन है। अगला प्रश्न।
विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए चार मार्च, बी चार जनवरी, सी चार फरवरी, डी एक जनवरी। आंसर बी चार जनवरी। एक्सप्लेनेशन। विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष चार जनवरी को मनाया जाता है। ब्रेल अंधों और दृष्टिबाधित लोगों के लिए एक स्पर्शनीय लेखन प्रणाली है। इस दिन का उद्देश्य नेत्रहीनों और दृष्टिबाधितों के लिए संचार पद्धति के रूप में ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अगला प्रश्न।
आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ए नई दिल्ली, B Mumbai, C Kolkata, D Bengaluru. Answer A नई दिल्ली। एक्सप्लेनेशन। भारत मंडपम, नई दिल्ली में आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 का आयोजन किया जा रहा है। आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 की अध्यक्षता वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा की जा रही है। इसका उद्देश्य एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी पहल को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण प्रयासों और सफलताओं को मान्यता देना है। यह उत्सव 3 जनवरी से 10 जनवरी तक चलेगा। इस दौरान देश में आत्मनिर्भरता की दिशा में हुई प्रगति का प्रदर्शन किया जाएगा और एक जिला और एक उत्पाद ओडीओपी के विजेताओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा।